Finally मेरा सारा काम हो गया है और मेरी जाकी भी जो मै ने बोला कि छोटी सी होगी तो वो अभी होज किया है कुछ मैने रेडी किया है और कुछ मेरे हास्बरने किया तो इतना स्वाइए से मंदिल इसमें जादा कुछ होनी सकता है तो कुछ इस तरह इसकी है नीचे का ये सब मैंने कर लिया था इतना और ये उपर वाला पार्ट मेरी पहुंच के बाहर था तो ये आके हस्बनने किया घर में सारी तैयारिया करके अब मैं आगे हूं मंदर क्योंकि मंदर में हो रहे हैं प्रोग्राम जो की 12 बज़े तक चलने वा पता नहीं क्या हो गया एंको तो यहां पर यह चल रहा था यहां पर बच्यों के धर दांस बगेर हो रहे थे और यह है मंदर में ये ठाकापड़ जूला रखा हुआ है यहां पर वो जन्म होने के बाद उनका ये जूला यह पर लगया है मतलब बठा ले जाए यह बाकी उनका पूरा बनाया हुआ था और यह जो ग्रीन पत्तों में ढखा हुआ ना यह है गर्व ग्रह इसके अंदर ठाकुर्जी रखे हैं जब उनका जन्म होगा तब वो इससे निकाले जाएंगे मुझे पता नहीं था तो मैंने पंडी जी से पूछा उन्होंने बताया कि ऐसा है बाकी यह दो कितना सुन्डर डेकुरेशन था और रिटर्न गिफ्ट में यह फ्रूटी मिलने वाली थी सबको परसाद में इधर दो इधर क्या हो गया क्या हो गया यह है लिटल कृसना यह बहुत कारी लग रही थी और जब वह चल रही थ तो बिल्कुल कृसना जी ही दिख रहे थे ऐसा लग रहा था कि मानों जैसे सच में किसना जी घूम रहे हैं वाँ पे और वैसी सेतानिया भी इनकी चल रही थी इन भाई साब के पास में एक छोटा सा बच्चा था वो इसको जाके बार बार परेशान कर रही थी जाके यह लड़की है लेकिन यह किसना बनी हुई है जाके बार परेशान कर दोटां जाके कि लेकिन जाकी पास में किसना बच्चा था जाओन टीर संच में हुई है कर दो कि अंगा है वह सुन कि उस खवना'' मैं इंग एाफिका लुट कि आमालि pronounced shots खर चाह सुझा है कर दो कर दोब कर दो कर दोर्भ आठे को व्हां सिर्जाब कर दो गःशने, अम्हार प्राव कर दो जा कर दो कर दो कर दो लिए हृृ। झाल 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 झा कर दो तो मेरे बेटे का डांस पर्फॉमिंस हो गया है और उसके बाद मैं घर आगी हूँ बापस क्योंकि आज ना बहुत ज्यादा थकावट हो गई थी काम करके प्रोग्राम तो काफी अच्छा चल रहा था और मन भी कर रहा था कि उधर रुकें इसके बाद कीरतन होना था और भी बहुत कुछ था वहाँ पर लेकिन हम इतना ठक गए थी कि मेरे बसका रहनी गया था वहाँ और बैठना क्योंकि फिर पूजा भी करने थी और हम इंतजार कर रहे थे बारा बज़े का जैसे ही बारा बचते हैं तो देखो ठाकुर जी का जन्म हो गया है और यहाँ पर मैं उनका अभी शेक करने के बाद उनको नहला के उनके कपड़े बगारा पहनाऊंगी जो कि सबके बर्डे में होता है इस्पेसल कपड़े आते हैं तो मैंने भी ठाकुर जी के इस्पेसल ही ड्रेस लाई थी उनका ये पूरा इस तरह से सिंगार का सामान लगाया हुआ था और मेरे ठाकुर जी भी छोटे है मेरी ससुराल में तो काफी बड़े से हैं, लेकिन इतने ही ठीक है, जितना मेरा मंदिर है उस हिसाब से ठीक है और मेरे ठाकर जी को ना मैंने गोल्ड की वालियां पहनाई हुई है तो मैंने ये सोचा था मैं ये सेट ले के आई थी इनके साथ की ये रिंग डालूँगी उनको लेकिन वो मतलब पता नहीं कैसे थे वो लगी ने रहे थे उनके कान में तो बापस से मुझे वही पराना मतलब जो उनका रेगलर पहन के रखते हैं अब अपनी बालियां ये फिर से उनको पहनानी पड़ गई कोई नहीं अगली बार से मैं चेक करके लाँगी देखा पूरी मैचिंग ड्रेस है उनकी पगड़ी ड्रेस सब कुछ एकदम पीच पीच था बहुत संदर लग रहे हैं और रुद्र बहुत खोस होता है उसको ये सब बहुत अच्छा लगता है मतलब पूजा उजा में इसका मन लगता है तो ये रुद्र सुरू हो गए अपना ठाकुर जी को जूला जूलाने में जब हम बच्चे थे तो हमें भी ये सब करना बहुत अच्छा लगता था और बस आज का व्लॉग मेरा यहां तक ही था मैंने अपनी जनमास्टमी कुछ इस तरह से सेलिबरेट की आप सबने कैसी की आप लोग भी कमेंट करके बताइए और ये जरूर बताइए कि मेरा आज का ये ब्लॉग कैसा था और इसमें जो एक परफॉर्मेंस है हरे गोविन ले बोलो हरे गोपाल ले बोलो वो मेरे बेटे का है वो आप पूरा डामस देखना बहुत अच्छा है इसमें